जय हिंद। क्या हमारी आवाज़ आपके कानों तक पहुंच रहा है? जी हाँ, अगर आपको पहुंच रहा है तो आप ध्यान दीजिए कि ये सब चीज़ें में से अगर आपको कोई भी चीज़ सीखना है तो बस आप वीडियो के यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, क्लिक कीजिए और इसके बाद आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगी। और यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं प्राकृतिक संख्या की, और बारी-बारी से सब चीज़ों को हम जानते हैं। मुझे आशा है कि आप सबको कुछ ना कुछ ये सब चीज़ें में से तो पता ही होगा। जी हाँ, आपको पता है पर आप डरते हैं, तो आपको मैं डाउट इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो बढ़ते हैं आगे की ओर, अब समझते हैं बारी बारी से। ओके, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, सबसे पहले लिखा क्या हुआ है ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे होंगे कि प्राकृतिक संख्या, जिसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो हमारा होता है नेचुरल नंबर्स। ओके, तो यहाँ पर इसका जो डिफिनेशन है वो क्या है देख सकते हैं कि गिनने वाले संख्या को हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्या, या हम इजीली कहें तो प्राकृतिक संख्या कहते हैं, और इंग्लिश में कहें तो नेचुरल नंबर्स कहते हैं। तो यहाँ पर आप इसका एग्जाम्पल में भी समझ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने यार लिख क्या रखा है, देखते रहिए। तो यहाँ पर क्या है, एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है, आठ है, और इसके साथ ही साथ नौ है, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, जाते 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 अनंत तक। अनंत तक कहने का मतलब ये कि हम कहीं भी जा सकते हैं, बहुत दूर तक ले जा सकते हैं, कभी इसका अंत नहीं हो सकता है। ठीक है, तो प्राकृतिक संख्या आपको आ गई होगी और बढ़ते हैं आगे की ओर। ठीक है, तो आगे का जो हमारा टॉपिक आ जाता है वो आ जाता है क्या, वह आ जाता है क्रमिक संख्या, जिसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो कंसेक्यूटिव नंबर। जी हाँ, अगर इंग्लिश में बात करें क्रमिक संख्या का तो हमारा आ जाता है इंग्लिश कंसेक्यूटिव नंबर। ठीक है, तो यहाँ पर आप इजीली समझेंगे। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि क्रम या लगातार, यानी क्रम कहें या लगातार कहें बात सेम ही है। तो क्रम या लगातार आने वाली संख्याएं को हम क्या कहते हैं, क्रमागत संख्याएं कहते हैं। तो ये आपको समझ आ गई होगी। तो क्रमागत कहें या क्रमिक कहें बात सेम ही है, तो आपको घबरानी यहाँ पर नहीं है। और साथ ही मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है जिनके बीच कोई प्राकृतिक संख्या ना हो। तो यहाँ पर हमारा क्रमिक संख्या का एग्जाम्पल जो है कुछ इस प्रकार की है। आप देखेंगे जैसे में तो हमारा क्या है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, यानी लगातार आ रहा है या नहीं आ रहा है। जैसे तीन के बाद हमारा डायरेक्ट पाँच नहीं आ रहा है, तीन के बाद हमारा क्या आ जा रहा है, चार आ जा रहा है, यानी लगातार आ रहे हैं। तो जैसे आप यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल देख सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं नौ, नौ के बाद हमारा आ जाता है क्या, दस, और दस के बाद हमारा क्या आ जाता है, ग्यारह आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगला देख सकते हैं सौ के बाद एक सौ एक और एक सौ एक के बाद एक सौ दो। तो ये सब क्या है, लगातार आने वाले संख्या है। तो इसको ही हम क्या कहते हैं, क्रमिक संख्या कहते हैं। और यहाँ पर रह गई बात जिनके बीच प्राकृतिक, जिनके बीच कोई प्राकृतिक संख्या ना हो। कहने का मतलब यह है कि प्राकृतिक संख्या हम किसको कहते हैं, तो मैंने अभी भी आपको बताया कि प्राकृतिक संख्या जो एक से शुरू हो, यानी कहने का मतलब एक से आपका नहीं होना चाहिए लगातार, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये सब चीज़ें आसानी से समझ पाएंगे। और चलते हैं आगे की ओर और समझते हैं यार बहुत ही आसानी से। चलिए हमारा अगला का अगला जो बात आ जाता है वो क्या है, परवर्ती, जिसे हम इंग्लिश में बात करें तो सक्सेसर। जी हाँ, हमारा आ जाता है परवर्ती, जिसे हम कहते हैं सक्सेसर। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका जो परिभाषा लिखा हुआ है, डिफिनेशन लिखा हुआ है, जो कि आप समझ पाएंगे। तो बेसिकली ये समझने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद ब खुद आता ही होगा। तो यहाँ पर क्या है, किसी प्राकृतिक संख्या में, जी हाँ प्राकृतिक संख्या आपको पता है ना, जो एक से शुरू हो और अनंत तक हो। जैसे मैंने आपको अभी भी ना बताया है यार कि प्राकृतिक संख्या क्या होता है, तो एक से शुरू होगा और अनंत तक, यानी किसी प्राकृतिक संख्या में अगर हम एक जोड़ देते हैं, यानी आप समझिए कि कोई भी नंबर, जैसे मैंने यहाँ पर लिख के रखा है पचपन, क्या है यहाँ पर पचपन है, तो पचपन में हम जैसे ही एक जोड़ देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है छप्पन। तो छप्पन क्या है, वो पचपन का परवर्ती है। जी हाँ, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि यहाँ पर देख सकते हैं साठ, साठ का परवर्ती, तो परवर्ती अगर आपसे पूछ दिया जाए तो बस आपको उसमें एक ही जोड़ना है। जी हाँ, आप अपना उंगली निकालिए और एक उंगली को क्या कीजिए, काट दीजिए, ठीक है। अब काटना नहीं है, अब मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। तो यहाँ पर एक ही चीज़ आपको वहाँ पर ऐड करना है। तो जैसे मैंने साठ लिया और साठ में एक अगर हम ऐड करते हैं तो हमारा कितना आ जाता है, इकसठ आ जाता है। तो साठ का जो हमारा परवर्ती यानी सक्सेसर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, इकसठ यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इजी वे में समझ भी पाएंगे, ठीक है। तो किसी भी प्राकृतिक, किसी भी कोई भी संख्या ले लो यार, जैसे मान लेते हैं हम यहाँ पर ले लेते हैं, आप समझिए ऐसे बीस लेते हैं, तो यार बीस में अगर हम एक जोड़ेंगे, यानी एक हमारा क्या है, एक हमारा क्या है आपको परवर्ती, यानी कोई भी संख्या में एक जोड़ेंगे तो हमारा क्या कहलाएगा, परवर्ती ये कहलाएगा, ठीक है। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यह बात आपको लगता है आ गई होगी, आ गई होगी, आ गई होगा, हैं? ये क्या होता है, आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए आगे की जो बातें हैं वो क्या है, देखते रहिए। यहाँ पर आगे की जो बातें हैं वो क्या है, पूर्ववर्ती, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं प्रेडिसेसर। जी हाँ, प्रेडिसेसर। अब ये क्या है, तो यहाँ पर आप देखते रहिए क्या लिखा हुआ है कि किसी संख्या में एक, जी हाँ, किसी संख्या में एक व्यवकलन करने पर आपका क्या कहला जाता है, पूर्ववर्ती यहाँ पर कहा जाता है। यानी इसका मतलब क्या हुआ, व्यवकलन का मतलब क्या होता है, व्यवकलन का मतलब ये होता है कि किसी संख्या में एक घटाना, इसका मतलब क्या होता है, व्यवकलन का मतलब आपका होता है घटाना, ठीक है। तो जैसे आप 20 में से अगर एक को घटाते हैं तो आपका 19 हो जाता है। तो 20 का अगर आपसे पूछ दिया जाए कि 20 का पूर्ववर्ती, यानी कोई भी संख्या ले लीजिए दुनिया की, उसमें बस आपको क्या कर लेना है, एक आपको घटा देना है। तो एक अगर हम घटा देते हैं तो आपका क्या हो जाता है, पूर्ववर्ती हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सौ, सौ में से अगर एक घटा देते हैं तो हमारा क्या आ जाता है, निन्यानवे। तो निन्यानवे हमारा क्या है, सौ का क्या है, पूर्ववर्ती है। लेकिन गाइस ध्यान देने वाली बात ये है कि मैंने अभी भी कहा कि दुनिया की कोई भी संख्या अगर मैं आपको बता दूं, जी हाँ, अगर मैं आपको बता दूं, मैंने अभी भी क्या बताया है, यहाँ पर देखिए, अगर मैं एक का, जी हाँ, एक का अगर मैं एक, यहाँ पर देख सकते हैं, अगर एक का मैं पूछूं कि एक का पूर्ववर्ती क्या होता है तो क्या आप बता पाएंगे? जी हाँ, क्या आप बता पाएंगे? जीरो होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि प्राकृतिक संख्या में जीरो नहीं होता है। जी हाँ, प्राकृतिक संख्या का आपका पूर्ववर्ती नहीं होता है, आगे पूर्ण संख्या की होती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान देनी है। तो आपको क्या करना है कि पूर्ववर्ती में आपको ध्यान देना है, एक घटा देनी है, और यहाँ पर देख सकते हैं परवर्ती में क्या कर देनी है, एक हमारा जोड़ देना होता है, ठीक है। तो ये छोटी सी बात आपको कुछ ज़्यादा ही सिखा डाली, ठीक है। तो आगे हमारा आ जाता है वो, ओहो, मैंने यार यहाँ पर जो आप सबसे पहले मैंने आपको बताया क्या है, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया है प्राकृतिक संख्या। तो मैंने बताया ही नहीं, प्राकृतिक संख्या को मेरे प्यारे साथियों एन से सूचित करते हैं, यानी अगर आपको एन लिखा रहेगा तो वो समझिए क्या है, प्राकृतिक संख्या, ठीक है। अब हम समझते क्या है होल नंबर। होल नंबर कहने का मतलब ये कि पूर्ण संख्या। तो यहाँ पर आप इजी वे में देख भी पाएंगे क्या है पूर्ण संख्या। तो पूर्ण संख्या जिसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो होल नंबर्स यहाँ पर होते हैं। तो पूर्ण संख्या को हम क्या से प्रदर्शित करते हैं, तो यहाँ पर हम डब्लू से प्रदर्शित कहते हैं। अगर आपको डब्लू रहेगा तो आप समझिएगा कि वो क्या है, वो आपका पूर्ण संख्या है। तो ये बातें आपको आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर आप देखिएगा तो आपको दिख क्या रहा होगा, देखते रहिए, जी हाँ देखते रहिए, जी हाँ यहाँ पर देखते रहिए। प्राकृतिक संख्या में, जी हाँ प्राकृतिक संख्या में शून्य लगाने पर हमारा यह क्या हो जाता है, पूर्ण संख्या बन जाता है। तो मैंने यार एग्जाम्पल में लिख क्या रखा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये सब क्या है, ये आपका प्राकृतिक संख्या है। लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है, हम समझ क्या रहे हैं पूर्ण संख्या। तो यहाँ पर पूर्ण संख्या में बस आपको होता क्या है कि यहाँ पर एक से स्टार्ट होता है, लेकिन प्राकृतिक संख्या में ये होता है, अगर आपसे पूर्ण संख्या पूछ रहा है तो बस आपको इसमें शुरू में यानी आपको स्टार्टिंग में जीरो यहाँ पर बैठा देना होता है। तो जीरो से अगर कोई गिनती शुरू होती है तो वो आपको क्या कहलाती है, पूर्ण संख्या कहलाती है। प्राकृतिक आपको कब कहलाएगी, जब आपको ये जरा सा इसको ना हम ए, ए, बंद करते हैं, जरा सा इसको हम काला कर देते हैं ताकि आपको समझ में आए ज़्यादा। यानी आपको मैं समझा क्या रहा हूँ कि अगर यहाँ पर जीरो से स्टार्ट होगा तो आप उसे कहिएगा पूर्ण संख्या, ठीक है, और एक से स्टार्ट होगा तो मैंने आपको बताया ही है क्या, वो आपका होता है प्राकृतिक संख्या, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे की ओर।
हमारा आ जाता है आगे की टॉपिक। यहाँ पर देख सकते हैं आगे के टॉपिक में यार लिखा क्या हुआ है, योग का क्रमविनिमेय। अब ये क्या होता है, तो यहाँ पर देखते रहिए, यहाँ पर आप देखते रहिए आखिर हो क्या रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है योग का क्रमविनिमेय। इसका अगर हम इंग्लिश में, हाँ देखते रहिए, हमारा क्या है, योग का क्रमविनिमेय, यानी अगर हम आसानी से इंग्लिश में कहें तो क्या होता है, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशनल। जी हाँ, योग का क्रमविनिमेय का आपका हो जाएगा ये इंग्लिश क्या है, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशनल। ठीक है, तो ये आखिर है क्या, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात तो ये है, ध्यान देने वाली बात तो ये है कि किन्हीं दो संख्याओं को, जी हाँ दुनिया के किसी भी दो संख्या, तो किन्हीं दो संख्याओं को किसी भी क्रम में जोड़ने पर कोई बदलता नहीं है या कुछ बदलाव नहीं आता हो, तो वो क्या आपका योग का क्रमविनिमेय होता है। कहने का मतलब ये, आप समझिए दोस्तों, कहने का मतलब ये है, और पेन की कलर हम लेते हैं, कहने का मतलब ये है कि ए का मान हमारा दिया गया है पाँच और बी का मान हमारा दिया गया है छः। तो यहाँ पर यह सूत्र क्या कह रहा है, आप ध्यान दीजिए। ये हमारा सूत्र है और ये सूत्र का मतलब क्या है, आप ध्यान दीजिए। ये सूत्र में क्या कह रहा है कि ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए योग का क्रम क्रमविनिमेय होता है। यानी कहने का मतलब ये है कि चाहे आप देखिए यहाँ पर, चाहे आप पाँच प्लस छः कीजिए या आप छः प्लस पाँच कीजिए, बात बराबर ही है। अगर आप कैसे भी जोड़ेंगे तो उतना ही आएगा जितना कि होता है। यानी पाँच और छः को जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा ग्यारह, और छः और पाँच को जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। तो इसलिए हमारा ये क्या कहलाएगा, ये हमारा योग का क्रमविनिमेय आपका होगा, यानी बराबर होगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। ठीक है, तो योग का क्रमविनिमेय होता है। ठीक है, चलिए योग यानी समझ सकते हैं जोड़। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे की ओर। तो अब हमारा आ जाता है घटाव का क्रमविनिमेय। अब ये क्या लफड़ा है, तो यहाँ पर आप समझिए हमारा सूत्र क्या कह रहा है, यहाँ पर देखते रहिए। सूत्र क्या कह रहा है, ए माइनस बी बराबर बी, यहाँ पर बी माइनस ए, यही आपका कह रहा है। तो माना कि ए बराबर आपका है दोस्तों तीन और बी बराबर आपका कितना है, मानते हैं आप ले लीजिए एक। तो यहाँ पर सूत्र के अनुसार अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए ए का मान कितना है तीन और बी का मान एक है, और इसके बाद बराबर, और इसके बाद बी के मान कितना है एक, और इसके बाद ए का मान है तीन। अगर आप यहाँ पर आसानी से देखेंगे तो ज़रा सा मैं इसको ना, हाँ और ऊपर करता हूँ, हम्म।
तो यहाँ पर ज़रा सा देखिएगा तो तीन में से अगर हम एक को घटा करते हैं तो हमारा कितना आ जाता है, यहाँ पर दो आ जाता है, दो आ जाता है। तो यहाँ पर दो आ जाता है, लेकिन अगर हम एक में से यहाँ पर तीन को घटाते हैं तो यहाँ पर माइनस दो आ जाता है, यानी यहाँ और लेफ्ट हैंड साइड और यहाँ राइट हैंड साइड ये बराबर नहीं है। तो इसलिए आपका क्या हो जाता है, ये आपका घटाव का क्रमविनिमेय नहीं होता है, यानी बराबर नहीं होता है। इसीलिए आपको यहाँ पर ये सूत्र में कुछ इस प्रकार से लग जाएंगे। ये सूत्र में क्या आपको लग जाएंगे, कुछ इस प्रकार से लग जाएंगे कि ए प्लस बी न बराबर बी माइनस ए। तो ये क्या है, योग का सॉरी घटा का आपको क्या है, क्रमविनिमेय हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इजी वे में समझ सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा भी क्या हुआ है, देखते रहिए। तो यहाँ पर है घटाव का क्रमविनिमेय नहीं होता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके बाद आ जाता है हमारा गुणन का क्रमविनिमेय। जी हाँ, गुणन का क्रमविनिमेय। इसका कहने का मतलब ये है कि आप अगर जब भी गुना करते हैं कि दोनों तरफ, देखिए यहाँ पर सूत्र क्या कह रहा है, सूत्र है ए प्लस ए ए मल्टीपल बी बराबर बी मल्टीपल ए, यानी ए गुने बी बराबर बी गुने ए, यानी ए के मान अगर हम ले लेते हैं, ज़रा सा पेन की कॉलर दूसरा करते हैं, चलिए पेंसिल हम बदल चुके हैं। तो माना कि ए बराबर आपका है, जैसे हम ले लेते कितना ले ले मानते हैं, चार ले लेते हैं, और बी बराबर अगर हम ले मानते हैं आठ लेते हैं। ए बराबर चार है और बी बराबर आठ है। अब इस सूत्र के माध्यम से हम बैठाते हैं तो ए का मान चार है और बी का मान कितना है, आठ है, और इसके बाद बराबर है और इसके बाद बी, बी का मान आठ है और इसके बाद ए का मान कितना है, चार है। अगर हम इन दोनों को मल्टीपल करते हैं तो आठ चौकी आपका आ जाएगा बत सॉरी चार आठ है बत्तीस, और इसके बाद आठ चौकी यहाँ पर आपका आ जाएगा बत्तीस। तो आपने अभी भी क्या देखा, यहाँ पर इधर भी और इधर भी, यानी लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में भी बराबर और राइट हैंड साइड में भी बराबर, यानी गुणन का क्रमविनिमेय होता है, ठीक है। तो ये छोटी सी बात आपको लगता है समझ आ गई होगी। तो गुणन का क्रमविनिमेय क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर ये आपको चिन्ह नहीं लगेगी, ये आपका चिन्ह जो है यहाँ पर ये चिन्ह आपका नहीं लगेगा, तो इसलिए ये आपको इस तरह से हो जाएगा। तो, तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो गुणन का क्रमविनिमेय क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो चलिए आगे आ जाता है हमारा विभाजन का क्रमविनिमेय। जी हाँ, विभाजन यानी भाग का क्रमविनिमेय। अब ये कैसे समझना है, तो जैसे आप यहाँ पर समझते रहिए, आखिर मैं आपको समझा कह रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए आपको मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे हमारा कहने का मतलब ये है कि चलिए अंतिम में जो हमारा आ जाता है वो क्या आ जाता है, विभाजन का क्रमविनिमेय। अब ये कैसे समझना है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, माना कि ए बराबर आपका दिया हुआ है आठ, ठीक है, और बी बराबर आपका दिया हुआ है दो। तो अब इसको सूत्र के माध्यम से बैठाते हैं। तो ये रहा हमारा सूत्र और इस सूत्र के माध्यम से बैठाते हैं। तो जैसे ही हम क्या करते हैं, ए का मान कितना है आठ है, तो आठ भागा करते हैं दो बराबर हम करते हैं बी का मान कितना है दो और दो भागा हम करते हैं आठ। तो आप देखेंगे कि आठ भागा अगर हम दो करते हैं तो आपका यहाँ पर कितना आ जाता है, यहाँ पर ओहो, यहाँ पर आपका कितना आ जाता है चार, और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका एक बटा यहाँ पर चार आएगा। यानी कहने का मतलब ये कि यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड और इधर राइट हैंड साइड दोनों में बराबर नहीं है, तो इसलिए विभाजन का क्रमविनिमेय नहीं होगा, इसलिए इस सूत्र में इस प्रकार के आपको लग जाएंगे चिन्ह। तो इस प्रकार के चिन्ह, इसका मतलब ये कि ये बराबर इधर और इधर left hand side and right hand side में बराबर नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया आपको विभाजन का क्रमविनिमेय। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं। तो क्या, और यहाँ पर आगे नीचे लिखा क्या हुआ है, देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि भाग का क्रमविनिमेय बराबर नहीं होता है। तो क्या आपको ये बातें समझ आ गई है? अगर आपको समझ आ गई है तो चलिए मिलते हैं एक नए दिन और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बने रहे और जुड़े रहें, और कोई दिक्कत हो ना तो नीचे यार ज़रूर लिखना, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहें एंड जुड़े रहें।